सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके YouTube channel my IGNOU solution में। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे MSEI 027 Digital Forensics के फ्री Solved Assignment हैं 20 से 21 तक के लिए। और अगर आपको इन असाइनमेंट का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें व्हाट्सअप कीजिए, व्हाट्सअप नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो आने वाली वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें। इससे क्या होगा, आप मेरी आने वाली वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो आपको ईजिली आपके फ़ोन में मिल जाएगा। अब हम चलते हैं अपने फ्री Solved Assignment पर। तो ये देखिए, कोर्स कोड यहाँ पे दे रखा है MSEI 027 and course title है आपका Digital Forensics एंड टोटल आपका जो असाइनमेंट है वो आपका टोटल आपका 20 मार्क्स का है। 20 मार्क्स में से आपको असाइनमेंट में मार्क्स मिलेंगे। ओके, तो यहाँ पे कुछ नोट दे रखा है, तो पहले हम वो डिस्कस कर लेते हैं कि नोट में क्या बोला है। There are two questions in this assignment, यानी कि आपको इस असाइनमेंट में टू क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे and answer all the questions, और आपको दोनों ही क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना है, दोनों ही क्वेश्चंस का आपको आंसर देना है। You may use illustrations and diagrams to enhance your explanation, और आप डायग्राम और इलस्ट्रेशन का यूज करके भी आप अपने आंसर का जो एक्सप्लेन है वो इजीली उसको कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, दो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और दोनों ही टेन टेन मार्क्स में है। टोटल आपका 20 मार्क्स का आपका क्वेश्चन है। अगर मैं आपको एग्जांपल के लिए बताऊं, जैसे आपने क्वेश्चन 1 लिया तो क्वेश्चन 1 जब आप इसका आंसर आप एक्सप्लेन करेंगे तो आप अगर आप चाहें तो साथ ही साथ इसमें आप डायग्राम भी बना सकते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है सिर्फ आप डायग्राम आपने बना दिया, आपको उस क्वेश्चन के मतलब उसमें आपको कुछ लिखना भी है, ठीक है, उस आंसर में आपको लिखना भी है और फिर आप डायग्राम में भी उसको कुछ एक्सप्लेन कर सकते हैं। ओके, तो अब हम इन क्वेश्चंस के आंसर्स देख लेते हैं कि कैसे हमने ये आंसर्स एक्सप्लेन करे हैं। टू द पॉइंट आपका आंसर आपको देखने को मिलेगा इसमें। ये देखिए, तो ये आपका क्वेश्चन 1 है, ठीक है, क्वेश्चन 1 आपको दे रखा है। यहाँ पे देखिए इसका आंसर आपको हमने बहुत ही अच्छी तरीके से दे रखा है, बहुत ही अच्छी तरीके से एक एक चीज़ आपको एक्सप्लेन कर रखी है, टू द पॉइंट आपका आंसर है बेस्ट कंटेंट के साथ। अगर आप चाहें तो साथ के साथ अपने असाइनमेंट को नोट डाउन भी कर सकते हैं।
ये देखिए आपका टू द पॉइंट आपका आंसर है, बेस्ट कंटेंट हमने आपको दे रखा है। बस स्पेशली जब आप अपने असाइनमेंट को बनाएं स्टूडेंट्स, आप अपने कंटेंट पे ध्यान दीजिए और इस पे भी आपको ध्यान देना है कि आप जो लिख रहे हैं वो आपका बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए, कोई सा भी टॉपिक आपकी क्वेश्चन से बाहर ना हो, ठीक है। तो क्वेश्चन को भी आप केयरफुली पढ़ें, ध्यान से पढ़ें और अगर नहीं समझ में आ रहा तो उसको रिपीट करके भी आप पढ़ सकते हैं। यहाँ से आपका शुरू होता है क्वेश्चन टू, ठीक है। ये आपका लास्ट क्वेश्चन है आपके असाइनमेंट का। सो स्टूडेंट्स, यहीं पे आपके MSEI 027 के जो Solved Assignment हैं वो आपके कंप्लीट होते हैं। और अगर आपको इन असाइनमेंट को नोट डाउन करना है तो आप वीडियो को पॉज करके इनको लिख भी सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हमने डिस्कस करा MSEI 027 के डिजिटल Digital Forensics के फ्री Solved Assignment है 20 से 21 तक के लिए। सो स्टूडेंट्स, अगर आपको किसी अदर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को do like, share and comment करना ना भूलें। और अगर आप मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें।